हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अभी जो चला है बिग बैश लीग 2022 और 23, इसका जो सैंतीसवां मुकाबला खेला जाने वाला है। इस मुकाबले में यार आपको Brisbane Heat और Perth Scorchers आमने सामने भिड़ते हुए दिखेंगे। यार मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ इस match में इन दोनों टीम में से कौन सी टीम विन करेगा, ये match कैसा होने वाला है, इसका मैं आपको पूरी डिटेल्स यहाँ पे देने वाला हूँ। जैसे कि ये match कब और कितने बजे खेला जाएगा, कौन सी मैदान में खेला जाएगा, वो मैदान किसके लिए बल्लेबाज या गेंदबाज किसके लिए अच्छा रहेगा, बाकी इन दोनों टीम में से कौन से कौन से दिग्गज खिलाड़ी खेलने वाले हैं, इनके हेड टू हेड की रिपोर्ट क्या रह चुका है। इसके अलावा इस वीडियो में हम और ढेर सारा बात करने वाले हैं, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। हमारा हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको यहीं से ही मालूम पड़ जाएगा ये match कैसा होने वाला है। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों ये match आपको इंडियन टाइम के हिसाब से ग्यारह जनवरी दो हजार तेईस को दो बजकर दस मिनट पे शुरू होता हुआ दिखेगा। अब यार बात करेंगे इन दोनों टीम में से इस बिग बैश के सीजन में इनका पिछला प्रदर्शन कैसा रह चुका है। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले Brisbane Heat की बात करेंगे तो इस बिग बैश के सीजन में इनका कुछ खास प्रदर्शन देखने को नहीं मिला, क्योंकि दोस्तों इन्होंने इस सीजन में अभी तक आठ match खेल चुके हैं। इन्होंने अभी तक इस आठ match में से दो ही match में जीत हासिल किए हैं, बाकी का जो छह match उसमें इनको हार झेलना पड़ा है। बाकी इनका जो match में जो पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये पांचवें नंबर में आते हैं। अब एक बार Perth Scorchers की बात करते हैं तो इन्होंने इस वाली सीजन में यार इन्होंने भी आठ match खेल चुके हैं, लेकिन दोस्तों इनका प्रदर्शन अभी तक इस सीजन में बहुत बेहतर रहा है। इन्होंने जो इस सीजन में अभी तक आठ match खेले थे उसमें से छह match में जीत हासिल किए हैं, बाकी दो ही match में ही इनको हार झेलना पड़ा है। इनका जो match की पॉइंट टेबल की पोजीशन है ना यार, ये बारह नंबर में आते हैं। बाकी दोस्तों आप टॉस, सेशन, मैच विनर ये सारी चीज खेलते हैं तो आपके लिए एक जैकपॉट चीज बताने वाला हूँ, वो है हमारा टेलीग्राम। यार टेलीग्राम पर हम कौन सी टीम टॉस जीतेगा, पूरे match में कौन सी सेशन में कितना रन बनेगा, match की विनर कौन बनेगा, विकेट का link, jackpot match, fantasy team, dream eleven, यार सब कुछ आपको फ्री में ही मिलने वाला है, वो भी यार लाइफ टाइम के लिए। यार ऐसा अपॉर्चुनिटी मिस मत करो। बाकी आपको बाहर से यही सारी चीज पेड़ पे लेना पड़ता है। जल्दी से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और हमारे इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना और हमारे इस चैनल को यार सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जो भी हमारा नया नया वीडियो आने वाला है आपको उसका नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। अब यार वीडियो में आगे चलते हैं, पिच रिपोर्ट को देख लेते हैं। दोस्तों ये match दी Gabba Stadi में खेला जाने वाला है जो कि ब्रिस्बेन में है। दोस्तों आपको इस स्टेडियम के नाम से ही पता चल गया होगा, Brisbane Heat की ये होम ग्राउंड है। इस मैदान में यार बिग बैश लीग के टोटल बावन मैचेस खेले जा चुके हैं। इसमें से यार पहले इनिंग्स में जो भी टीम खेले हैं उन्होंने छब्बीस match में जीत हासिल किए हैं और सत्ताईस match यहाँ पे चेस भी हुआ है। और एक match ऐसा भी है दोस्तों उसका कोई रिजल्ट नहीं आया था। अब इस मैदान की एवरेज स्कोर को देखोगे तो यहाँ पे पहले इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर एक सौ सड़सठ देखने को मिला है, बाकी सेकंड इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर एक सौ तिरपन देखने को मिला है। इन दोनों ही इनिंग्स के बीच में जो एवरेज स्कोर का गैप है वो चौदह रन की ही गैप है। ये गैप बहुत ज्यादा बड़ा गैप तो नहीं है। यहाँ पे ऐसा पता चलता है कि यहाँ पे जितना परसेंट match डिफेंड होता है उतना ही परसेंट का चेस भी होता है। दोस्तों इस मैदान में लास्ट के सीजन जो बिग बैश लीग खेला गया था उसमें से पांच match खेले गए थे। उन पांच match में से यहाँ पे चार match डिफेंड हुआ है और एक match चेस भी हुआ है। अब यार बात कर लेते हैं पिच के बिहेवियर के बारे में, ये किसके लिए सूटेबल है किसके लिए सूटेबल नहीं है। दोस्तों ये मैदान बहुत शानदार मैदान है, ये दोनों को ही फेवर करता है, ना कि ना कि बल्लेबाजों को फेवर करेगा गेंदबाजों को नहीं करेगा, या फिर गेंदबाजों को फेवर करेगा बल्लेबाजों को नहीं करेगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। ये पिच बल्लेबाजों को और गेंदबाजों को दोनों को ही फेवर करता है। यहाँ पे बल्लेबाजों का भी बहुत बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलेगा और गेंदबाज भी यहाँ पे अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों बीस ओवर तक का जो एवरेज स्कोर आपको एक सौ पैंसठ देखने को मिल सकता है। अब यार बात कर लेते हैं इस match की सेशन के बारे में। ये सेशन यार match में आपको प्रॉफिट दिलाने में बहुत सारा कारगर साबित होगा। ये सारे सेशन को यार ध्यान में रखिएगा। आपको यहाँ पे छह ओवर जो पावर प्ले का रहता है उसमें चालीस रन देखने को मिलेगा, दस ओवर तक सत्तर से पचहत्तर की स्कोर देखने को मिलेगा, पंद्रह ओवर तक एक सौ पांच से एक सौ दस रन की स्कोर देखने को मिलेगा, बाकी बीस ओवर तक लगभग एक सौ साठ से एक सौ पैंसठ की स्कोर बनते हुए दिखेगा। लेकिन दोस्तों इस मैदान की एक सेफ स्कोर भी है, वो स्कोर है दोस्तों एक सौ अस्सी। इस स्कोर को पहले इनिंग्स में जो भी टीम खेलते हुए बना लेता है लगभग वही टीम उस match को पकड़ में ले लेता है। अब यार बाउंड्री के डायमेंशन को देख लेते हैं, ये बड़ा बाउंड्री है या छोटा बाउंड्री। दोस्तों ये मीडियम रेंज की बाउंड्री है। दोस्तों यहाँ का जो स्ट्रेट बाउंड्री जो कि सामने की बाउंड्री है वो चौसठ मीटर का है। बाउंड्री का जो ऑफ साइड है वो बहत्तर मीटर का है। बाकी यहाँ का जो डीप मिड विकेट है वो पचहत्तर मीटर का है। यानी कि दोस्तों ये match बहुत शानदार match होने वाला है। यहाँ की बाउंड्री की डायमेंशन को देखने के बाद ऐसा लगता है यहाँ पे यार इजीली विशाल का छक्के भी लग जाएगा और यार यहाँ पे बहुत सारे चौके भी लगते हुए आपको दिखेगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे छक्के चौके की बौछार आने वाला है। इसलिए ही दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ ये match बहुत शानदार match होने वाला है। अब यार इस match को देख के जितना मजा लेना, हमारे टेलीग्राम पर जुड़ के बहुत सारा प्रॉफिट का भी मजा लेना। अब यार वीडियो में आगे चल के इन दोनों टीम की Playing11 को देख लेते हैं। इन दोनों के टीम में से कौन से कौन से दिग्गज खिलाड़ी इस match में खेलने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों पहले हम Brisbane Heat की Playing11 को देख लेते हैं। इनको ओपनिंग में आपको दिखने वाले हैं कोलिन मुनरो के साथ जोश ब्रोवेन, तीसरे नंबर पे नथन बेनी, चार पे सैम बिलिंग्स, पांच पे जिमी पेरसन, छह पे मैक्स ब्रेंट, सात पे रोज बेथली, पे मिचेल निसर, नौ पे मार्क स्टेक, दस पे मिचेल स्वेप्सन और आखिरी में मैथ्यू कुनेमन खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब यार एक बार Perth Scorchers की Playing11 को देख लेते हैं। इनके ओपनिंग में कौन से कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं। स्टीफन स्केंजी के साथ कैमरन ब्रेनकेप, तीन पे एरन हेर्डी, चार पे जोश इंग्लिश, पांच पे एस्टन टर्नर, छह पे निक होप्सन, सात पे कूपर कोनली, आठ पे मैथ्यू केली, नौ पे अंद्रेव टाई, दस पे जसन बियंदोरफ और यार आखिरी में लेंस मोरिस खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब यार बात कर लेते हैं इन दोनों टीम की हेड टू हेड के बारे में। यार आप यहाँ पे देखेंगे तो हेड टू हेड के हिसाब से इन दोनों टीम के बीच में उन्नीस match में आमना सामना हो चुका है। इन उन्नीस match में से Brisbane Heat ने सात match में जीत हासिल कर चुके हैं और Perth Scorchers ने बारह match में जीत हासिल की है। यानी कि दोस्तों हेड टू हेड के रिपोर्ट के हिसाब से Brisbane Heat के ऊपर Perth Scorchers बहुत भारी पड़ते हुए दिख रहा है। लास्ट के सीजन में भी इन दोनों के बीच में पांच बार मुकाबला हो चुका है। इन पांच match में से Perth Scorchers ने पांचों के पांच match में जीत हासिल कर चुके हैं। यानी कि दोस्तों लास्ट के सीजन में भी पर्थ स्कॉचर Brisbane Heat को घुटने में ला दिया था। अब यार चलिए पिछले सीजन में इन दोनों के बीच में कितना बार आमना सामना हुआ है। दोस्तों पिछले सीजन में दो बार आमना सामना हुआ था, उन दोनों के दोनों match को भी पर्थ स्कॉचर ने ही विन किए थे। अब दोस्तों इस वाली match में भी पर्थ स्कॉचर Brisbane Heat को चकमा देते हुए दिख सकता है। और यार बारी है इस match की prediction की। दोस्तों आपको पहले इस match में यार बॉलर्स 80% का विकेट लेते हुए आपको दिखेंगे। दूसरे prediction में यार Brisbane Heat की ओपनिंग फेल होते हुए दिखेगा। तीसरे prediction में दोस्तों एश्टन टर्नर या फिर कोलिन मुनरो, इन दोनों में से कोई एक प्लेयर 25 से ऊपर की स्कोर बनाते हुए दिखेंगे। अब दोस्तों चलिए इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ की पिच रिपोर्ट को देखने के बाद, दोनों ही टीम की Playing11 को देखने के बाद, दोनों ही टीम की हेड टू हेड को देखने के बाद इस match को पर्थ स्कॉचर विन करते हुए दिखेगा। दोस्तों हमने तो हमारा विनर टीम दे दिए हैं, आप लोगों का क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में आपका कीमती राय जरूर देना। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक भी जरूर करना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर अंत करते हैं, फिर मिलते हैं एक शानदार और लाजवाब वीडियो के साथ। तब तक दोस्तों जय हिंद।